श्वेता को बचपन से ही मैगी बहुत ज़्यादा पसंद थी, लेकिन उसकी माँ काम्या बहुत ही ज़्यादा सख्त थी, जिस कारण वो माँ से डरकर मैगी लिमिट में ही खाती थी। वहीं श्वेता आए दिन बाहर से मैगी खा के आती और बीमार पड़ जाती। एक दिन
बेटा श्वेता, अपनी आदत सुधार ले, वरना किसी दिन डंडा लेके तोड़ना शुरू करूँगी तुझे, तब ठीक होगी तू। क्या माँ, आप भी बस ऐसे ही धमकी दो मुझे। ठीक ही कह रही हूँ, धमकी नहीं दे रही हूँ। मैगी खा के पेट दर्द से खुद तो पड़ गई है बिस्तर पर और माँ बाप को परेशान कर रखा है। आपको तो पता नहीं क्या प्रॉब्लम है मेरी मैगी से। मैं मैगी के कारण बीमार नहीं पड़ी हूँ। अब पेट में दर्द है तो क्या करूँ, आप ही बताओ। आराम कर, लेकिन अब से तेरी मैगी बंद। अब मैं बिल्कुल तुझे मैगी खाने नहीं दूँगी। माँ, ये तो गलत है।
इसके बाद माँ श्वेता की एक नहीं सुनती और वहाँ से चली जाती है। ऐसे ही दिन बीतते हैं और माँ श्वेता को बिल्कुल भी मैगी खाने नहीं देती है और उस पर हमेशा निगरानी रखती है। जिसके बाद कॉलेज पूरा होते ही अच्छा लड़का देखकर श्वेता की शादी कर दी जाती है।
माँ, आपने तो मैके में मैगी खाने ही नहीं दिया, अब ससुराल में मैगी खाने से कैसे रोकोगी? तो मैके में तो मैंने केयर कर ली, ससुराल में बीमार पड़ेगी तो कौन केयर करेगा? मैं नहीं पड़ूँगी बीमार बीमार।
इसके बाद श्वेता की विदाई हो जाती है और वो अपने ससुराल जाती है। वहीं ससुराल में पहले दिन
बहू, आज तेरी पहली रसोई है, कुछ टेस्टी सा बनाना जो कि सबको बहुत पसंद आए।
किचन में।
क्यों ना मैं मैगी बना दूं, ये तो जल्दी से बनती है और सबको बहुत पसंद भी है, खासकर मुझे।
इसके बाद श्वेता मैगी बना के ले जाती है, लेकिन ससुराल में बहू का पहला दिन होने के कारण कोई कुछ कहता नहीं है और चुपचाप मैगी खा के बहू को शगुन देते हैं। बेटा मैगी बहुत अच्छी बनी थी, ये ले तेरा शगुन।
थैंक यू पापा जी।
ससुराल में तारीफ़ सुनकर बहू को लगता है कि सबको सच में मैगी बहुत ज़्यादा पसंद आई और इस चक्कर में अब वो डेली सुबह शाम मैगी बनाना शुरू कर देती है।
बहू, तुझे ये क्या हो गया है? डेली डेली मैगी कौन खाता है? माँ, मैं खाती हूँ मैगी, और आप सबको भी तो पसंद है ना? तुझे बुरा न लगे इसलिए हमने कहा था कि हमें मैगी पसंद है। हमें क्या पता था कि तू पसंद के चक्कर में डेली मैगी बनाना शुरू कर देगी। वैसे भी बेटा ये हेल्दी नहीं होती है, अब से प्लीज खाना बनाया कर।
इसके बाद श्वेता सास की बात मानकर खाना तो बनाती है, लेकिन खुद के लिए नहीं, खुद के लिए वो सिर्फ़ और सिर्फ़ मैगी बनाती है और कंटिन्यू एक महीने तक ऐसे ही श्वेता मैगी बना के खाती है।
जिससे उसके पेट में जोरों का दर्द होने लगता है और उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है।
माँ जी, बहुत दर्द हो रहा है पेट में। और खाओ मैगी, इस हरकत से तो बाज नहीं आई ना तुम।
इसके बाद सास श्वेता को हॉस्पिटल ले जाती है, जहाँ डॉक्टर चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ज़्यादा मैगी खाने की वजह से श्वेता का डाइजेस्टिव सिस्टम खराब होने लगा है और इसीलिए उसके पेट में दर्द होना शुरू हो गया है। अब से इन्हें मैगी बिल्कुल ना खाने दें और हल्का खाना दीजिए और ये लीजिए दवा। फिर प्रॉपर दवा और खान पान से दो महीने में श्वेता पहले जैसी हो जाती है और उसके बाद उसे कभी भी मैगी खाने नहीं दी जाती और श्वेता को भी समझ में आ जाता है कि अति हर चीज़ की बुरी ही होती है।